हेलो बच्चों वेलकम पेक्ट टो चैनल ओलेजिस पावर तो अभी हम जुक्साइज 6.5 को सॉल्व कर रहे हैं और अभी हम क्विश्चन नंबर 6 को आज सॉल्व करेंगे तो क्विश्चन नंबर 6 में क्या दिया है एंगल q and r of a triangle pqr यहां पर एक ट्राइंगल दिया है pqr उसका एक एंगल है 25 यहां पर दिया है दूसरा एंगल है 65 यह दोनों मेंके 90 हो रहे हैं तो अब्यस्ली यह आपका राइट अंगल ट्राइंगल राइट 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 व तो यह आपका दोनों अगर 25 डिग्री प्लस 65 डिग्री है तो यह 90 डिग्री है तो अब्यस्ली आपका यह 90 डिग्री वाला एंगल ही बचता है क्योंकि अब्यस्मोय एंगल आपका आपका यह 90 डिगड्री ऑट राइट की। 2 यह आपका 5 डिग्री जटÅ। 2 यह, Q is, कितना होगा, 180-65, सब, 65-25, यह सब डिगरी होगा, तो यह हो जाएगा 90 degree, ओके, तो अब्यसलिए 90 degree हो जाएगा, तो इनने 90 degree में थियोरी क्या है, पैथागोरेस थियोरी लगाएंगे, ओके, तो पैथागोरेस थाइरी में, क्या होता है, तो आपका जो यह, आपका हाइपोटेनस है, हाइपोटेनस कान सा होता है, जो राइट अंगल का आपका लाइन होता है, उसको हाइपोटेनस बोला आता है, तो आपका यह, RQ square is equal to, RQ square is equal to, तो पी आर स्क्वेर और पी क्यू स्क्वेर, पी आर स्क्वेर प्लस पी क्यू स्क्वेर, ठीक है, तो कौन सा ये, ये है, आर क्यू स्क्वेर है, ये ही एक है, और पी स्क्वेर दिया है, ये पी आर स्क्वेर, तो बराबर ही है, ठीक है, ये आपका बराबर है, पी क्यू तो यह नमबर 2, right, which of the following is true, so number 2 is true, okay, so यह आपका solve हो गया, तो इस वीडियो में इतना ही, next वीडियो में हम question number 7, को solve करेंगे, 7 और 8 आगे solve करेंगे, so till then good bye, इस चेनल को, इस वीडियो को, like, share, subscribe करना ना मली, आपने दोस्तों को जरूर बताएगा, so thank you, stay tuned, करेंगे, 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 झाल झाल